नमस्कार, रेडियो Money9 पे आप सभी का स्वागत है। मैं हूं विपुल सिंह और लेकर आया हूं हमारी नई पेशकश प्रॉपर्टी वाला। हमारी इस खास बुलेटिन में आपको मिलेगी रियल एस्टेट दुनिया के तमाम हलचलों की जानकारी। कर्ज भले ही लगातार महंगा हो रहा हो, लेकिन घरों की बिक्री दनादन हो रही है। एनारॉक की एक रिपोर्ट के अनुसार अप्रैल से सितंबर के दौरान घरों की खूब बिक्री हुई है। इस दौरान देश के टॉप सेवन शहरों में एक दशमलव पाँच छह लाख करोड़ रुपए के घर बिक गए। ये आंकड़ा साल भर पहले की तुलना में एक सौ उन्नीस फीसद ज्यादा है। आंकड़ों के अनुसार इस दौरान एक लाख तिहत्तर हजार से ज्यादा मकान बिके। मकानों की बिक्री के मामले में मुंबई महानगर क्षेत्र पहले स्थान पर रहा। इसके बाद सबसे ज्यादा घरों की बिक्री दिल्ली एनसीआर में हुई। घर खरीदने के मामले में सिनेमाई सितारे भी पीछे नहीं हैं। सिनेमा जगत के सितारे एक के बाद एक कर लग्जरी घर खरीद रहे हैं। कुछ ही समय पहले रणवीर सिंह और माधुरी दीक्षित ने लग्जरी प्रॉपर्टी ली थी और अब बॉलीवुड अभिनेत्री Janhvi Kapoor का नाम इस फहरिस्त में शामिल हुआ है। Janhvi Kapoor ने यह लग्जरी डुप्लेक्स अपार्टमेंट मुंबई के पाली हिल एरिया में खरीदा है। इसकी कीमत पैंसठ करोड़ रुपए बताई जा रही है और इसके रजिस्ट्रेशन के लिए तीन दशमलव नौ शून्य करोड़ रुपए की स्टाम्प ड्यूटी चुकाई गई है। अब बात एनआरआई की भी कर लें, जो बदले हालात में भारत में घर खरीद रहे हैं। अनिवासी भारतीयों को घर खरीदने के लिए भारत के तीन शहर पसंद हैं। ये जानकारी सीआईआई और एनरॉक के संयुक्त सर्वे में सामने आई है। सर्वे के अनुसार एनआरआई के पसंदीदा शहर दिल्ली एनसीआर, बेंगलुरु और हैदराबाद हैं। देश की आर्थिक राजधानी मुंबई से प्रॉपर्टी बाजार की एक और खबर है। मुंबई महानगर क्षेत्र में प्रॉपर्टी रजिस्ट्रेशन में तीन फीसद की गिरावट आई है। अक्टूबर में प्रॉपर्टी रजिस्ट्रेशन सालाना आधार पर तीन फीसद कम हुआ है। पिछले महीने मुंबई में कुल आठ हजार दो सौ छिहत्तर प्रॉपर्टी का रजिस्ट्रेशन हुआ और इससे खजाने में सात सौ पाँच करोड़ रुपए आए। Real estate company Shri real estate company Shri S के प्रॉपर्टी फंड ने एक करार किया है। इस करार के तहत दोनों कंपनियां पाँच सौ करोड़ रुपए का फंड बनाएंगी। इस फंड से तीन शहरों बेंगलुरु, चेन्नई और हैदराबाद में निवेश किया जाएगा। ये निवेश अगले बारह महीनों में आवासीय परियोजनाओं पर होगा। आज के लिए बस इतना ही। इस रिपोर्ट को तैयार किया है हमारे साथी सुभाष सुमन ने। अब अगले गुरुवार को मिलेंगे प्रॉपर्टी वाला के नए बुलेटिन के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।